असलाम लेकम गाइज तो इस वीडियो में हमाले पास अंबॉक्स करने के लिए वीवो का यज यह वाइवन एंडर्ट और इस पून को पॉस करेंगे और इसका रिव्यू करेंगे तो यह फून का बाक्स है और इस बाक्स के पीछे कुछ स्पेक्स लिखी हुई है जैसे कि इसमें हमें 80W का डॉप्टर मिलता है 5000 mAh बैक्ट्री 120 Hz का AMOLED डिस्प्ले एक्सेंडेबल राम है 8 प्लस 8 GB और स्टेडियो स्पीकर इसमें 256 GB स्टोरिज है और 8 प्लस 8 GB एक्स्टेंडेबल राम है तो हम इस फून को पहले करते हैं अन्बॉक्स तो अन्बॉक्स करते ही हमें सबसे पहले फून देखने को मिलता है और इसके उपर हमें एक प्लास्टिक की शीट देखने को मिलती है इस शीट को हम उतार देते हैं तो ये है हमारा फून तो पीछे हमें थ्री कैमरा सिस्टम देखने को मिल रही है और साथ में एक फ्लैश है और ये ब्लू कलर के अंदर है और जो कैमरा रिंग्स है ये गोल्डन कलर के अंदर है तो इसके बाद अब हम बाकी चीज़ों के को मिल जाती है और ये रहा हमारा सिम इंजेक्टर तो ये सब हमें बाक्स में देखने को मिलता है और इन चीज़ों को हम करते हैं साइट वे और आते हैं फून पर तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस फून के कैमरे की तो इसमें हमें तीन कैमरा देखने को मिल जाते हैं जिन स्का, मुझे लगता है कि इसमें सिर्फ एक ही कैमरा है जो कि सेंटर वाला है प्रोपर 50 Megapixel कैमरा नहीं है अगर आप इसका कैमरा खोलते हो और आप किसी भी मोड को Newして需要 इसमें सिर्फ ये सैंटर वाला कैमरा ही काम करेंगा उपर वाला कैमरा काम नहीं करेंगा। मैंने हर मोड इसका ट्राइ किया है लेकिन फिर भी उपर वाला कैमरा मैं आउन नहीं कर सका और मुझे ऐसा लगता है कि इसमें एक ही कैमरा है जो के सेंटर में है और अगर आप इसमें 50 मेगा पिक्सल तस्वीर बनाना चाहते हो तो आपको स्पेशली मोड में जाकर यहां 50 MP सेलेक्ट करना पड़ता है तब जाकर आप एक 50 मेगा पिक्सल वाला कैमरा खोल सकते हो लेकिन इसमें भी आप जूम इन और जूम आउट नहीं कर सकते और यह तस्वीर जो के मैंने 50 मेगा पिक्सल में बनाई है इसका रिजल्ट आप देख सकते हो आपको मैं स्क्रीन पर दिखा दूँगा यह पिक्चर इस मोड के अंदर आप वीडियो भी नहीं बना सकते और आप पिक्चर के अंदर जूम इन और जूम आउट भी नहीं कर सकते उसके बाद जो इसका स्टेंडर कैमरा है जो के सेंटर में है इसके अंदर मैंने कुछ तस्वीरे बनाई थी जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो इस तरह का रिजल्ट इस कैमरे में आपको देखने को मिलेगा और इसके अंदर आप अल्टरा वाइड एंगल के उपर शिफ्ट नहीं कर सकते है कैमरे को आप जूम इन और जूम आउट कर सकते हो और इसमें अगर आप जूम करते हो तो आप मैकसिमम 10 नेक्स तक जूम कर सकते हो पिक्चर्स में और वीडियो में भी और जो वीडियोज हैं वो आप 1080 पिक्सल 30 fps और 60 fps के ओपर बना सकते हो इसमें मैंने एक वीडियो बनाई है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो इस वीडियो में आप 10 next तक जूम कर सकते हो ज्यादा से ज्यादा और इसकी जूम की स्पीड है वो काफी स्लो है ठीन शीफ पर और एक ही जगा पर खाड़ होकर प्रोट्रेट मोड का फीचर हमें मिल जाता है और उसके बाद हमें प्रो मोड लाइफ फोलोग फीचर भी मिल जाता है तो यह सारे फीचर इसके कैमरा के अंदर अवेलिबल आपको मिल जाते हैं लेकिन इसका सिर्फ एक ही camera काम करता है जो कि ये center वाला है उपर वाला camera किश काम आता है ये मुझे नहीं पता ना मुझे इसकी कोई इतनी information internet सै मिली है और जो नीचे वाली side है यहां पे कोई camera नहीं है यहां पे जस्ट एक design है जिसको फेस लगता है इस फून के तीन कैमरा हैर Nossa हाते हाई दुसी आते हैं इन्डियन वरियंट ए इस घ्लोबल वरियंट भी पाकिसाल से कि नजते है पिली है पाकिसाल कि उसदे ही हां पाला अधा नोयाओ दाता है चाल आर पाकिसान िूट के त्था है आधे और इस में शेर डेबल सिम स्लाट देखने को मिलती है एक नैनो सिम और एक समाल साइस की सीम इसमाल कर सकते हो नहीं तो कि ऑनल साइस की सिम समाछ कर सकते हो इसके लावा अगर हम Frild Camera की बात करें R4 गारि आठ मेगा एक्षय को मिलता है उसके ओपर मैंने कुछ तस्वीरे बनाई है जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो ये तस्वीरे मैंने इसके फ्रेंट कैमरा में बनाई है इसका ये रिजल्ट है और इसके इलावा अब हम बात करते हैं इसके डिस्प्ले और स्पिकर की इसका जो डिस्प्ले साइज है वो हमें 6.67 इंचिस का देखने को मिलता है और अगर आप इसके अंदर वीडियो प्ले कर रहे हो वो आप मैक्सिमम 1080 पिक्सल तक कर सकते हो यानि फुल एच्डी और 4K का फीचर इसके अंदर हमें नहीं मिलता और यह इस वीडियो की क्वालिटी है जो के मैं एक आपको दिखा रहा हूँ इसके डिस्प्ले की क्वालिटी आप चेक कर सकते हो और जो रेजोलूशन है इस डिस्प्ले की वो 1080 by 2400 है 120 हर्ट इसका डिस्प्ले है जो के का मेंचन है इसकी स्पेक्स के अंदर और जो brightness है वो 1800 nits पे जाते हैं AMOLED डिस्प्लेइ इसके अंदर लगा है इसके लावा इसके अंदर हमें stereo speaker देखने को मिलता है और speaker की हवाज हम चेक करते हैं और इस तरह की हमें speaker की quality देखने को मिलती है जो कि इतनी loud वाज नहीं देता और इसके बाद हमने इसके अंदर कुछ गेम्स भी इंस्टाल गी थी और उसके लिए हम पहले हम इसका processor चेक करेंगे तो इसके अंदर जो processor है जो कि यह claim करते हैं वह है Snapdragon 4 Gen 2 4 nm के अंदर हमें 2 clusters देखने को मिलते हैं 4 cores और 4 cores 1st cluster पे 1.9 GHz और 2.8 GHz 2nd cluster के उपर और जो actual RAM का साइज है वह 7.43 GB है जो कि आपने स्क्रीन पर देख सकते हो और जो benchmark मैंने इसके चेक किये थे वह single core के उपर 476 और multi core के उपर 15 162 और जो processor है उसकी benchmark चेक करते वग कोई इतनी हास information हमें नहीं मिली जितनी भी information हमें इसके processor की देखने को मिली है वो इनकी official website पर देखने को मिली है और उसके बाद इसमें मैंने गेम इंस्टाल की थी PUBG हम गेम खेल कर चेक करते हैं कि गेम में यह कैसी performance हमें देता है तो अगर हम graphics की बात करें smooth पे आप high पे खेल सकते हो balance पे medium पे HD इसके अंदर available नहीं है यानि gaming के लिहाज से इसकी graphic quality अच्छी नहीं है और इसके बाद इसके अंदर हमें gyero मिल जाता है like आप gyero scope on करके इसमें गेम को खेल सकते हो और हम इसके अंदर गेम खेल कर देखते हैं तो यहाज गेम की quality और इसके अंदर graphics इतनी अच्छे नहीं आपको देखने को मिलेंगे और इसके लावा इसमें गेम इतनी smooth नहीं चलती थोड़ी सी lag आपको इसमें गेम में देखने को मिलेगी और दूसरी चीज़ यहाज के इसके अंदर थोड़ी बहुत hitting भी आपको गे तो यह साथ हजार मार्केट के अंदर अवेलिबल है box pack अभी की मैं आपको इसकी price बता रहा हूं जिसमें आपको 8GB RAM और 256GB storage मिल रखती है इसके लावा जो phone की quality और इसकी specs हैं उसके लिहाज से इस phone की price बहुत ज्यादा है क्योंकि इस phone में हमें कुछ इतना हास देखने को न इसके लावा इसके अंदर कुछ इतना special नहीं है गाइस फिर यह थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने unbox और review किया है वीवो के Y100 को तो मुझे अमीद है कि आपको यह वीडियो अपसंद रही होगी तो वीडियो अपसंद आने पर वीडियो को like जरूर करें चैनल को subscribe जरूर कीजेगा तो अब इसी के साथ मैं आपसे मिलूँगा next वीडियो में तो अपना हैाल रखिएगा